इस वीडियो को लाइक करें हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन ज़रूर प्रेज करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए जो फॉर्विया मिली एक बहुत ही खुबसूर सा प्लांट जो लगवग पूरा साल ही फ्लावरिंग करते हैं मगर जो इसका पीक सीजन होता है फ्लावरिंग का वो बिंटर के एंड में होता है जब मोसम में थोड़ी सी जो ठंड़क है वो भी होती है और दिन में जो है अच् अगर आपको इसकी कटिंग कहीं से मिले तो आप उसको गरो कर सकते हैं जहां इसको आप नर्सरी से भी ला सकते हैं हेलो प्रेंड्स वीबी गार्डन में आपका स्वागत है तो आज हम बात करेंगे एक बहुत खुबसूरत सा और हार्ड़ी ट्लांट लो मेंटेनिस और मैं इसको पिछले साल नर्सरी से लाई थी पचास रुपे में छोटा सा प्लांट था और कुछ 8-10 महीने में ही और यह देखिए पूरा प्लांट बुशी बन गया है और पूरा गमला इस प्लांट से भर गया है और बर बर के इसमें फूल आ रहे हैं तो इस समय आप इसको नर बेल ड yen मैंने बनाई है और बेल डsection मिकी बनाने के लिए आप क्लिए कर जो हैं इसमें गर्डेन डाल सकते हैं और 30 जा 40 जो है रेट डाल सकते हैं जो 20 पर संट gate रिदी बनती है और जो आप कंपोस डालेंग़ थी प्लांट को अ च्छी जो है जो पोश्क्तत्र parlं पिछ्या प्लांट है, वो अच्छे से ग्रो करेगा और इस तरह के सी फूल देगा आपको और इस तरह की ही मिटि में लगाया हुआ है और यह देखिए इस तरह की गा जे प्लांट जो है अच्छे से ड्वावरिंग हो गया है और जैसे ही अभी मौसम में थोड़ी सी ठंडक भी है और दिन में अच्छी खासी दूप होती है और इस तरीके से इसमें फ्लावरिंग हो रही है तो आने वाला सीजन है वो तो इसका फ्लावरिंग का ही सीजन है इसमें तो पुरा साल ही लगवक फ्लावरिंग होती है मगर जो पीक सीजन इसका फ्लावरिंग का यही होता है फर्बरी आपका प्लांट है वो सदा आपके पास बना रहेगा तो क्योंकि इस प्लांट को ज्यादा पानी पसंद नहीं होता है तो अगर आप आपने बैल ड्रेन मिटी बनाई होगी तो आपका जो प्लांट है वो कभी भी खराब नहीं होगा क्योंकि पहले भी मेरे पास भी था इस त जादा पाणी नहीं देती हूंक ज़िन मِट्टी सोग गई है तो तब मैं इसको पाणी देती हूं तो इस तरीके से ही। आप आपने प्लांट को पाणी मिट्टी यह जवैं मिट्टी आज आज आप को लगे je विपर तो आप इसको बानी दीजिए ! यह plant कम पानी से नहीं मरता है तो जितना जितना यह ओवर वाटरिंग से मरता है तो इसको आपने कभी भी ओवर वाटर नहीं करना है सिर्फ इतना ही पानी देने है कि इसकी मिट्टी जो है थोड़ी सी मौस्ट रहे क्यूंकि ये एक सेकुलिन टाइप का पलांट होता है, जिस तरीके से अडेनियम होता है जो नीकलता है सेम इसका भी यही हिसाब है कि जब आप पानी प्रांट इस के सब्सक्राइब गुथानग निकलता है ज़ए पामन प्रहे पैसे पानी पजूदाते रही जड़े हैं नीच突र इस घूलना स्टार्ट प्रहे पूरा प्लांट जो एक दम से ही खराब हो जाता है तो इसको भी आपने ज़्यादा पानी नहीं देना है तो अभी बात करूँ सॉनलाइट की तो आप इस प्लांट को फुल सन में रख सकते हैं चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो तो ये फुल सन का प्लांट है जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है जैसे जून जुलाई में तो जून महिने में आप इसको ऐसी जगा रख सकते हैं जहां इसको सुबा की चार पांच गंटे की दूम मिल जाए चाहे दोपैर के टाइम आप इसको शाय में भी रख सकते हैं और बाकी समय आप इसको दूप में रख सकते हैं जहां इसको अच्छी दूप मिले तो बरसाथ के दिनों में आप इसको ऐसी जगा रखें जहां इसको बारिष पानी होता है बरसात का वो इस पर ना ज़्यादा गिरे क्योंकि ये बरसात का पानी अगर लगातार इस पर घरता रहेगा तो तब भी आपका प्लांट है वो खराब हो जाएगा तो बरसात के दिनों मैं इसका थोड़ा सा ख्यार रखना पड़ता है जो फुर्वियमिलिका की बारिश का जो पानी है लगातार इस पर ना गिरता रहेगा तो ये आपका जो प्रांट है जो सदा आपके पास बना रहेगा बस यही इस थोड़ी सी इसका चीजों का ख्यार इसमेर रख दिया और बाकि समय आप इसको फुल दूब में रख सकते हैं और इस तरीके से जो आप इससे फ्लावरिंग पासकते हैं यह बहुती लो मेंट्रेनेस और वहुती खुबसरोता और पूरा साल बर जो प्लावनिक देने वाला प्लांट होता है जो फुर्वियमिल तो इसको आप इस समय लगा सकते हैं तो इसकी प्रपोगिशन की बात करूं तो इसको आप कटिंग से बहुत ही असानी से जूफोर विया मिली को ग्रो कर सकते हैं तो यह प्लांट जो है अगर आपके पास नहीं है तो कहीं से आपको कटिंग मिलती है तो इसकी आप cutting grow कर सकते हैं और इसकी cutting को grow करने का जो season है अक्तूबर नमबर से लेके जो है apple में तक चलता है और ये plant जो है इन दिनों बहुत ही असानी से cutting से grow हो जाता है तो इसमें जैसे ये bite color है तो इसमें और भी बहुत सारे color होते हैं जैसे red है, pink है तो जो भी आपके पास color ना हो तो आप उसको cutting से बना सकते हैं और ये cutting से बहुत ही असानी से grow हो जाता है तो cutting नहीं लगाना चाहते हैं तो nursery से भी इस समय आप जैसे मार चैपरल में इसकी जो plant है वो nursery से ला सकते हैं और गर्मी के दिनों में ये बहुत ही असानी से मिल जाता है nursery हो भी यो पे तो ये तो पूरा-साली nursery पे मिलता रहता है क्योंकि अबी इस विला जा-जो फ्लावर रिंग का season है तो ये nursery हो भी असानी से मिल जाता है plants रिस नर्स्री से भी ला सकते हैं तो अब बात करूब की तो मैं अपने प्लांट को जो है लीकूरर फटिकलाइजर बना के देती हूं जैसे बली कंपोज चि everybody दोनों को पानी में गोल के तो उसमें थोड़ा सा पानी मिलाके तो वह मैं इसको देती हूं लिकुड फटलाइजर बनाके तो यह देखिए मेरा जो प्लांट है फुल ब्लूमिंग पे है और मैं इसको जादा और कोई फटलाइजर नहीं देती हूं तो फटलाइजर है वह बीस दिन पहले ही फटिलाइजर दिया होगा बर्मी कंपोज और जो डीएपी का लिकोड फटिलाइजर बना के दिया था और यह दिखी मेरे प्लांट जो पूरा फूलों से बरा हुआ है तो इस तरह के से आप भी अपने प्लांट को फटिलाइज कर सकते हैं तो फ्रेंड्स जूरू लगाईए एक से लो मेंटनेस और खुबसूर से जूफ और विया मिली को अपने गार्डन में तो थेक्यू फ्रेंड्स वीडियो को देखने के लिए वीडियो आपको कैसे लगा कोमेंट करके जूरूर बताएगा और फिर मिलते हैं किसी नए वीडिय भीडियो